अब नवरात्रि का समापन भी आज हो रहा है, तो नवरात्रि की पूजा का समापन कैसे करेंगे पहली बात, और आज के दिन Dussehra कैसे मनाएंगे। देखिए, आज दोपहर के बाद तकरीबन 12 बजे के बाद पहले देवी की पूजा करें, माता दुर्गा की, इसके बाद श्री राम की पूजा करें। देवी और श्री राम के मंत्रों का जप करें। जैसे देवी का मंत्र है ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम राम रामाय नमः, भगवान राम का मंत्र है, या राम का नाम भी एक मंत्र है, राम नाम का जप करें। देवी और श्री राम के मंत्रों का जप करिए। अगर आपने कलश की स्थापना की थी नवरात्रि में तो कलश के ऊपर से नारियल हटा दीजिए, इसको तोड़ करके प्रसाद के रूप में ग्रहण करिए। कलश का जो जल है वो पूरे घर में छिड़क दीजिएगा ताकि घर की जो निगेटिव एनर्जी है वो दूर हो जाए। और जिस स्थान पे आपने कलश की स्थापना की थी, घट स्थापन किया था, उस स्थान पर एक घी का दीपक जला दें, जो दीपक रात भर जलता रहे तो बहुत ही अच्छा होगा। अगर आप शस्त्र पूजा करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, शस्त्र पर तिलक लगा करके रक्षा सूत्र बांधेंगे। शस्त्र जो है वो माता दुर्गा को समर्पित करेंगे, उस पर तिलक लगाएंगे, उस पर रक्षा सूत्र बांधेंगे और इसके बाद माता से प्रार्थना करेंगे कि शस्त्र से किसी को नुकसान ना पहुंचे। अब बताते हैं आपको दशहरे के 10 महा उपाय, जिन महा उपायों को करने से आपके जीवन की बहुत सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। पहला उपाय, देवी को जो नारियल आपने अर्पित किया था नवरात्रि में, उसे पटक करके एक बार में तोड़ दीजिए और इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण कीजिए। ये करने से आरोग्य का और स्वास्थ्य का वरदान मिलेगा। जो कोई इस प्रसाद को ग्रहण करेगा उसका स्वास्थ्य पक्ष अच्छा होता चला जाएगा। देवी को जो लाल चुनरी अर्पित की थी उसमें सिक्के बांध दीजिए, 2-4 रुपए 5 रुपए के सिक्के, और बांध करके इसको अपने पूजा स्थान पर रख दीजिए। पूजा स्थान पर एक घी का दीपक रात भर आपको जलाना है, जिस स्थान पर आपने कलश रखा था। दशहरे के दिन घर के मुख्य द्वार पर एक शमी का पौधा जरूर लगाना चाहिए। ऐसा मानते हैं कि दशहरे के दिन अगर शमी का पौधा लाया जाए या शमी का पौधा लगाया जाए तो इससे घर की दरिद्रता दूर होती है। अगर पौधा पहले से आपके पास है तो पौधे की पूजा करिए और उसके नीचे एक घी का या सरसों के तेल का दीपक जलाइए।
एक इमली की टहनी ले आइए, इमली के पेड़ में से छोटी सी उसकी टहनी तोड़ लीजिए, उसे ले आइए और उसकी पूजा करिए। जल से धोकर तिलक लगाकर उसकी पूजा करिए और इसके बाद इसको अपने घर में रखिए। ऐसा मानते हैं कि इमली की टहनी की पूजा करके अगर घर में रखा जाए तो घर में धन का अभाव नहीं होता। लेकिन साल भर बाद पुरानी टहनी को हटा करके फिर नई टहनी, नई ब्रांच आपको रखनी चाहिए। सुहागन स्त्रियों को दशहरे के दिन श्रृंगार की सामग्री भेंट करना चाहिए। ऐसा करने से अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह जल्दी होगा और अगर विवाह हो गया है तो ये उपाय करने से आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। दशहरे की शाम को राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। भगवान राम के सामने बैठ करके राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें तो आपके स्वास्थ्य की रक्षा होगी और आपकी आयु लंबी होगी। अगर आपने रावण दहन देखा है, रावण दहन देखने गए हैं, तो घर पर आकर के स्नान जरूर करिएगा और स्नान करके भगवान राम की और मां दुर्गा की पूजा करिएगा। दशहरे के दिन किसी निर्धन व्यक्ति को, गरीब व्यक्ति को मीठी चीज का दान करिएगा, जैसे गुड़ है, लड्डू है, बूंदी है, कोई मिठाई है। अगर आप दशहरे के दिन किसी गरीब व्यक्ति को मीठी चीज का दान करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि इससे करियर और रोजगार से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं वो समस्याएं दूर हो जाती हैं। तो दशहरे के दिन तीन काम करना बहुत ही जरूरी है। पहला काम, माता दुर्गा और भगवान राम की पूजा करें। दूसरा काम, कलश हटाएं और कलश के स्थान पर रात भर दीपक जलाएं। और तीसरा काम, घर में शमी का पौधा ला करके लगाएं या घर में अगर शमी का पौधा है तो उसका पूजन करें, इससे आपको लाभ होगा।